दोस्तों, क्या आप जानते हो चेहरे पे हो रहे अनचाहे बाल या बॉडी पे हो रहे अनचाहे बालों से छुटकारा पाने के लिए आप वैक्सिंग या थ्रेडिंग कराते हो? तो ये कोई परमानेंट इलाज नहीं है। नेचुरल तरीके से अगर आप अपने facial hair, unwanted hair को रिमूव करते हो तो गारंटी है आपके हेयर बहुत ही कम आते हैं। धीरे धीरे आपकी facial hair की प्रॉब्लम भी ख़त्म होती है। आप अगर डी I Y का यूज़ रेगुलर बेस पे करते हो तो वहाँ की ग्रोथ स्लो हो जाती है, जिससे आपके बाल आना कम हो जाते हैं और आपको facial hair से छुटकारा मिलता है। ये कोई कहने की बात नहीं है, हमारी दादी और नानी के ज़माने से चला आ रहा ये नुस्खा है जो वो भी ट्राई किया करती थी, जिससे उनको उस टाइम में कभी भी पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। घर पर ही वो अपनी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ लेती थी। तो चलिए देख लेते हैं इस डी I Y को कैसे बनाना है, कैसे आप भी घर बैठे अपने facial hair, unwanted hair से छुटकारा पा सकते हो। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस डी I Y को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक बाउल लेना है, इसमें एक कप पानी डालना है। फिर आपको लेना है एक चम्मच शुगर, पिंच ऑफ टर्मरिक, एक चम्मच एलोवेरा जेल डाल दीजिए। लास्ट में एक चम्मच कोकोनट ऑयल डालकर इसे तब तक पकाइए जब तक ये आधा ना हो जाए। जब ये पककर आधा हो जाए तो इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। इसे एक कटोरी में निकाल लीजिए। अब आपको इसमें डालना है एक चम्मच व्हीट फ्लावर यानी कि गेहूं का आटा। फिर डालें इसमें एक चम्मच बेसन। इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसे तब तक मिक्स करिए जब तक इसके सारे लम्स हट ना जाए। मेक श्योर इसमें कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आपके unwanted hair को रिमूव करने वाला जादू पैक बनकर रेडी हो गया है। मैं आपको अभी से गारंटी दे रही हूँ, अगर आप इसको रेगुलर बेस पे यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे, गारंटी है ज़िंदगी में कभी आपको facial hair की प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। चाहे वो आपकी बॉडी के हेयर हों या फिर फेस के हेयर हों, दोनों ये बहुत ही अच्छे से रिमूव करता है। साथ ही साथ आपकी बॉडी को क्लीन और ब्राइट करता है। आपको इसे करना क्या है, सबसे पहले आपको इस पैक को लेना है अपने चेहरे पे। मैं इसे आपको हाथों में लगा के दिखा रही हूँ। अच्छे से अपने हाथों में लगा लीजिए या फिर जहाँ आपको facial hair की प्रॉब्लम हो, अंडर आर्म्स में या facial hair में, जहाँ जहाँ आपको लगाना हो लगा लो। अच्छे से इसको लगा लीजिए। अब आपको इसको ड्राई करना है। आपको इसे सेवेंटी परसेंट ड्राई करना है, मतलब आपको इसे पूरी तरह नहीं सुखाना है। ये हल्का हल्का जब गीला रहे इतना ही आपको सुखाना है। जब ये सूख जाए तो आपको लेना है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल को अच्छे से लगाइए और धीरे धीरे स्क्रब करते हुए इसको रिमूव करिए। आप जब धीरे धीरे स्क्रब करोगे तो आप देखोगे वहाँ की जो facial hair है ना वो रिमूव होगी, उसकी जड़ें कमज़ोर हो जाएंगी। साथ ही साथ स्क्रब करते हुए आपके सारे facial hair भी निकल जाएंगे। आप खुद देखिए मेरे हाथों में कितने अच्छे से सारे facial hair रिमूव हो गए हैं, मेरे हैंड कितने ज़्यादा क्लीन हो गए हैं। तो आप भी इस तरह अपने facial hair को रिमूव कर सकते हो।
लेकिन आपको इसे हफ्ते में एक ही बार यूज़ करना है। इसको ट्राई करिए और अपने facial hair के प्रॉब्लम से छुटकारा पाइए। जब आप इसे रेगुलर बेस पे यूज़ करते हो तो ये आपकी facial hair की ग्रोथ को कम करता है, आपकी स्किन को लाइट और ब्राइट करता है। तो एक बार इसको ट्राई ज़रूर करिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।